हाई हलो दोस्तों वेल्कम बाग टो मैं चानल मेरा नम है अदित्या और जैसा कि आप लोग स्क्रीन पे देख पा रहे हैं आज हम यह वाला माइक्रो फाइबर क्लोथ देखने वाले जो के एक सॉफ्ट स्पन नाम की ब्राइंड बनाती है और इसे हमने क्यों खड़िडा कैसे खड़िडा हर चीज मैप लोगों को डीटेल में बताऊंगा यह वीडियो आप लोगों के बहुत ही जादा काम आएगा अगर आप गाड़ी स्कूटर बाइक या फिर कुछ भी ओन करते हो तो वीडियो को स्टाटिंग से लेकर एंड तक देखना हर एक चीज मैप लोगों क को डीटेल में बताऊंगा चल यह दोस्तों फिर वीडियो की फटा-फटा शुरुवात कर लेते हैं अन्बॉक्सिंग के साथ यह हमें 284 रुपीज का पड़ा है और यह चार का सेट आता है 40 x 40 cm में 340 GSM आते हैं हावेवर GSM नापने का कोई गेज नहीं है बट यह जो प्र इलिकेट चीज को साफ करने में यूज कर सकते हैं बहुत ही जादा बढ़िया है दोस्तों यह टाविल्ज है इनसे आप बाइक वगएर पहुचोंगे तो आपके बाइक के पर स्क्राचिस भी नहीं आएंगे और इनके बहुत सारे और भी प्रोड़क्स आते हैं सब की सबक हमने पर्चेस किया और यह बहुत जादा ही चलते हैं हवेवर इसके जो पहले वाले प्रोड़क्स थे वो भी हमारे बहुत जादा चले मैं एक यूज कर रहा था मेरा गुम गया फिर अभी मेरे फ्रेंड बाकी फ्रेंड को दिया था बाकी फिर उसने मंगाया है उसके या फिनिशिंग के साथ आता है यह टाविल तो इसकी जो लाइफ होती है वो आटोमाटिकली बढ़ जाती है इसे आप मशीन में भी वाश कर सकते हो हाथ से भी वाश कर सकते हो कोई वी टाइक की प्रॉबलम नहीं है मैंने मैं इसे डिटरजन में ही धोता था आप देख सकत कितना थिकनेस है यह थिकनेस की वज़े से ही यह सारा जो भी पानी वगेरा है कचरा सब इसके अंदर सोख लेता है और इंस्टेंटली ड्राइ होने की भी टेकनलोजी जैसा कुछ दिया गया इसके अंदर यह बहुत ही बढ़िया तरीके से काम करता है दोस्तो अब आप यह आप यह सेंपल देख लो यह देखो यहां पर बारिश आ रही है थोड़ी थोड़ी और मैं आपको यह कपड़े से एक सेंपल पोच के दिखा देता हूं देखो कि मैं कैसे पोचता हूं ताकि आपको एक अच्छे से जज्च्मेंट मिल जाए अब देखो कितना बढ़िया कैसे साफ हो रहा है और एकदम लाइठ हाथ की रखता हूं ताकि कार पे भी स्क्राचिस वगरा ना आए और साफ भी हो जाए कुछ इस टाइप से मैं करता हूं और इसके एक दो मिनिट बाद आप देखो कि ना एकदम ड्राय हो जाएगा हावेवर अभी बारिश आप लोग है इसको बाई करना हावेवर कॉस्टली है मानता हूं बट इसकी क्वालिटी भी वैसी ही दी गई है अब विंग शिल्ड आपको थोड़ा सा साफ करके बता देता हूं यह मैं आप लोगों को सिफ सैंपल बता रहा हूं दोस्तो इसे आप फूल गाड़ी भी क्लीन कर सकते हो और आप इसको दो चार बार यूज करने के बाद में भी वाश कर सकते हो या फिर एवरी टाइम आप यूज करने के बाद भी वाश कर सकते हो आपके उपर है दोस्तो आप किस टाइप से इसे यूज करते हो जादा मटी लग जाती है तो मुझे लगता है आपको वाश करके ह यह बहुत ही excellent product है दोस्तों यह no doubt क्यों इसकी इतनी अच्छी rating है और क्यों इसका इतना अच्छा reviews है इसकी quality की वज़े से तो दोस्तों देख लोग कुछ इस type से wipe किया है हमने अब मैं आप लोगों को इसका पानी निकाल के बता देता हूं मतलब निचोड के बता देता हूं कितना easily निकल जाता है जादा दम भी नहीं लगाना पड़ता है और वैसे ही आप वापस से इसको पोच सकते हो वैसे ही wipe करन ग्रे वाला कलर ही recommend करूंगा इसको gray कहते हैं तो buying link description box में आप चेक आउट करके ले सकते हो और भी different sizes आते हैं इसके वो भी मैं डाल दूँगा आप चेक आउट करके अपनी पसंद से ले सकते हो और आप लोगों की कोई भी question कुछ भी होगा मुझे नीचे comment करके बता दूँ मैं जल से जल्द reply करने की कोशिश करूंगा और आपके पास बाइक हो scooter हो या फिर कार हो यह काम करेगा उसके लिए दोस्तो चैनल पर नए हो तो चैनल को subscribe कर लो पुराने subscriber हो तो thank you so much वीडियो को like कर दीजे बहुत ही जादा मेहनत लगती है वीडियो बनाने में और आपके family or friends में किसी के पास भी car, bike, scooter है तो आप यह वीडियो उनको भी share कर सकते हो क्योंकि यह बहुत ही जादा बढ़िया product है दोस्तो आप लोगों के भी दिमाग में कोई भी ऐसा product होगा जिसके पर आप लोग चाते हो कि मैं वीडियो बनाऊ तो वो भी मुझे नीचे comment करके बता तिल ने चलो बाइबाइ